हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? This side Ankur Bansal, faculty of chemical engineering at the Unacademy plus. And guys, जैसे कि आप सबको कॉल आ चुका है IndianOil से interview के लिए, और आप सब हमारी सीरीज भी फॉलो कर रहे हो interview की, तो उसी सीरीज में एक बहुत इंपॉर्टेंट एक डिस्कशन मैं आपके साथ करने आया हूँ इस वीडियो के माध्यम से। छोटी सी वीडियो रहेगी तो ज़रूर देखना। इसमें मैं कुछ आपको ऐसी बातें बताऊंगा जो IndianOil में अभी रिसेंटली डिस्कस हुई है, और ऐसा सुनने में आया है कि आपके जो इंटरव्यूज होने वाले हैं उन इंटरव्यूज में इन पॉइंट्स के ऊपर ज़्यादा डिस्कशन होगा। तो वो कौन-कौन से पॉइंट्स है मैं आपको बताने वाला हूँ। I would want कि आप इन पॉइंट्स को अच्छे से सुनो और हो सके तो उनके ऊपर थोड़ी बहुत रिसर्च भी करो ताकि IndianOil का interview आपका सुपर फॉर्म में मूव ऑन हो। तो गाइस, सबसे पहला पॉइंट तो मैं आपको बता दूं कि IndianOil की इस साल 100 के आसपास या उससे ज़्यादा वैकेंसीज है, और नेक्स्ट 2 इयर्स भी ऐसा अनुमान है कि इतनी ही वैकेंसी रहने वाली है। और इसका रीज़न एक बहुत बड़ा यह है कि IndianOil ने अपनी रिफाइनिंग कैपेसिटी जो कि 80.6 मिलियन मैट्रिक टन है उसे 2030 तक बढ़ाने का निर्णय लिया है और बढ़ाकर 121 मिलियन मैट्रिक टन करने का पूरा पूरा इनका विचार है। सो 80.6 से 121 करना मतलब कि ऑलमोस्ट 50% कैपेसिटी को अपनी इंक्रीज कर देना। सो आज की कैपेसिटी अगर x है तो 2030 तक ये 1.5x हो जाएगी, और ये बहुत बड़ी बात है गाइस। और इन नए प्लांट्स को चलाने के लिए, इस नई कैपेसिटी को संभालने के लिए ट्रेंड इंजीनियर्स की ज़रूरत है जिन्हें आज हायर करना पड़ेगा सो that आने वाले टाइम में ये उसको हैंडल कर सके। ठीक है, तो this is one of the major announcement, ये बात आप ध्यान रखना। 80.6 मिलियन मैट्रिक टन से 121 मिलियन मैट्रिक टन की एक्सपेंशन का प्लान है बाय 2030। गाइस, इसके अलावा मैं बता दूं कि IndianOil साथ ही साथ ये भी चाह रहा है कि जितनी भी रिफाइनरीज है उन सब में पेट्रोकेमिकल यूनिट का वो इंटीग्रेशन करे, बिकॉज आप सब जानते हो कि जब हम क्रूड ऑयल की डिस्टिलेशन करते हैं तो नेप्था मिलता है, नेप्था की स्टीम क्रैकिंग करके पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट्स मिलते हैं और उन पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट्स के फिर काफ़ी सारे यूजेस है, उनसे पॉलीमर्स बनते हैं और वो पॉलीमर्स आगे further day to day life में यूज होते हैं। सो अगर प्रॉफिट को इंक्रीज करना है तो पेट्रोकेमिकल का इंटीग्रेशन बहुत ज़रूरी है। और जैसे पानीपत रिफाइनरी में बहुत बड़ा पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स है, इसी तरह IndianOil प्लान कर रहा है कि बाकी जो रिफाइनरीज है वहां भी पेट्रोकेमिकल की वो इंटीग्रेशन साथ में करे, सो दैट इंडिया की जो ग्रोइंग एनर्जी नीड्स है उनको पूरा किया जा सके। सो अभी करेंटली IndianOil की जो पेट्रोकेमिकल कैपेसिटी है वो 3.2 मिलियन मैट्रिक टन है। जी हाँ, present capacity of the petrochemical in the IndianOil वो है 3.2 मिलियन मैट्रिक टन, जिसे 2030 तक IndianOil बढ़ाकर 11 मिलियन मैट्रिक टन करने वाला है। जी हाँ, more than three times, more than three times. मतलब आज की कैपेसिटी अगर एक्स है सो 2030 तक ये थ्री एक्स से भी ज्यादा होगा। सो 3.2 को करने वाला है 11 मिलियन मैट्रिक टन बाय 2030। तो आप आने वाले टाइम में देखोगे कि काफी सारे इंजीनियर्स रिफाइनरी में नहीं, पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स में भी प्लेस हो रहे हैं और पेट्रोकेमिकल को संभाल रहे हैं। इसी के साथ साथ IndianOil ने अपने जो सप्लाई चेन है, जो वैल्यू चेन है, उसको और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, इजी बनाने के लिए, बिजनेस प्रोसेस को इजी बनाने के लिए काफ़ी सारे डिजिटल टूल इंट्रोड्यूस किए हैं। उन डिजिटल टूल के बारे में अगर आप पढ़ सको तो बहुत अच्छा है। Like one of the very famous is digital twin. जी हाँ, डिजिटल ट्विन के नाम से इन्होंने एक डिजिटल टूल लॉन्च किया है। और साथ ही साथ अब concurrent real time supply chain management and optimization भी लॉन्च हो चुका है। सो रियल टाइम में आप ट्रैकिंग कर सकते हो पूरी सप्लाई चेन की और ऑप्टिमाइज कर सकते हो अपने ऑपरेशंस को। साथ ही साथ कंट्रोल लूप को और इफेक्टिव बनाने के मेजर्स लिए गए हैं। कंट्रोलर एंड मॉडल पे स्पेशल फोकस किया जा रहा है। ये सारी चीजें की जा रही है सो दैट बिजनेस प्रोसेसेस को इफेक्टिव बनाया जा सके। साथ ही साथ IndianOil में जो भी हाइड्रोजन से रिलेटेड प्रोडक्शन है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा नेचुरल गैस का इंटीग्रेशन करने की कोशिश की जा रही है सो दैट नेचुरल गैस का जो हमारा टारगेट है उसे हम पूरा कर सके। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि हम IndianOil में अब आने वाले टाइम में देखेंगे कि ग्रे हाइड्रोजन की जगह ग्रीन हाइड्रोजन का यूज होना शुरू हो गया है। आपको आई होप पता होगा कि ग्रीन हाइड्रोजन ग्रे हाइड्रोजन में क्या डिफरेंस होता है। तो ग्रे हाइड्रोजन की जगह जो ग्रीन हाइड्रोजन है उसका यूज अब IndianOil शुरू कर रहा है। और सबसे पहली जो यूनिट है वो मथुरा और पानीपत, इन दो जगह पर लगेगी ग्रीन हाइड्रोजन बनाने की। मथुरा में मैं आपको बता दूं कि 5 K T A kilo tons per annum और पानीपत में 2 के टी ए मतलब कि 2 किलो टन्स पर एनम के आपको प्लांट 2024-25 तक दिखेंगे, जो कि 2024-25 तक ऑपरेशनल हो जाएंगे। तो ग्रीन हाइड्रोजन ग्रे हाइड्रोजन में क्या डिफरेंस है ये जरूर पढ़ना, और ये जो कैपेसिटीज मैंने बताई है ये आप जरूर याद रखना, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दैट आप सबको पता होगा कि रिफाइनरीज की जो इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड होती है वो रिफाइनरीज में ही कैप्टिव पावर प्लांट होते हैं उन्हीं से पूरी होती है। जो आसपास टाउनशिप होते हैं उनको भी इलेक्ट्रिसिटी कैप्टिव पावर प्लांट से ही जाती है। But that electricity produced is very costly, और उस कॉस्ट को कम करने के लिए IndianOil अब अपनी रिफाइनरीज में इंटीग्रेशन कर रहा है पावर ग्रिड की। जी हाँ, मतलब जो रीजनल पावर इंटीग्रेशन, जो रीजनल पावर कंपनीज है जो पावर डिस्ट्रीब्यूट करती है उन्हीं से इंटीग्रेशन करना चाहता है ताकि वहां की सप्लाई ली जा सके जो कि रिलेटिवली काफी सस्ती चीप पड़ती है, ठीक है। Apart from that guys, catalytic cracking unit के ऊपर काफी ज्यादा इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं ताकि प्रोसेस को डीकार्बोनाइज किया जा सके और जो भी हमारी CO2 है उसे कैप्चर करके उसे रिसाइकल किया जा सके, स्टोर किया जा सके, जिससे कि कम से कम जो कार्बन फुटप्रिंट है वो IndianOil जनरेट करे।
बिकॉज 2046 तक कार्बन न्यूट्रल होने का भी एक प्लेज IndianOil ने लिया है, तो उसे भी पूरा करना है। अपार्ट फ्रॉम दैट मैं आपको बता दूं कि एथेनॉल ब्लेंडिंग की तरफ कदम बढ़ाते हुए IndianOil ने अब टू जी और थ्री जी एथेनॉल प्लांट्स के ऊपर काम करना शुरू कर दिया है। टू जी के प्लांट ऑलरेडी ऑपरेशनल है और हमारी टू जी की जो कैपेसिटी है वो 128 के एल पी डी होने वाली है और थ्री जी के जो हमारे प्लांट्स एथेनॉल के वो भी इस ईयर के एंड तक फुल्ली ऑपरेशनल हो जाएंगे। तो आप ये ज़रूर पढ़ के जाना कि वन जी, टू जी और थ्री जी एथेनॉल प्लांट्स में क्या डिफरेंस है। बेसिकली मैं आपको बता दूं कि जो सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल होता है उसके डिफरेंस के बेसिस पे one G, two G, three G ethanol plants define होते हैं। तो ये सारी इंफॉर्मेशन जो मैंने आपको बताई है इसको लिख लेना, हो सके तो उसके बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लेना, बिकॉज ये सारे पॉइंट्स बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि आपसे पूछे जाएंगे और अगर आप इनका आंसर करते हो so that will be a big boost to your interview. Guys, मैं आपको बता दूं कि हम Unacademy में बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन देते हैं और हमारा बस यही टारगेट रहता है कि सबका हम डिजायर्ड जगह पर जहां भी बच्चा चाहता है वहां पे सिलेक्शन करवाए और इसलिए पर्सनल गाइडेंस प्रोवाइड की जाती है ताकि बच्चे को मेंटरशिप मिले प्रॉपर वे से, उसकी शेड्यूलिंग, उसकी स्ट्रेटेजी, उसकी मॉनिटरिंग पे हम पर्सनल ध्यान देते हैं। सो मैं पर्सनली बच्चों को गाइड करता हूँ, बताता हूँ कैसे कैसे करना है और एंड तक जब तक उसका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक उसका साथ देता हूँ और आगे तो ऑब्वियसली हमेशा साथ होता ही है। तो इसलिए आपके नोन में जो भी जूनियर्स है, जो भी GATE की तैयारी कर रहा है या करने वाला है, आप उसे बता सकते हो मेरे बारे में, Unacademy के बारे में, और वो Subscription लेके मेरी गाइडेंस में कंटिन्यू कर सकता है। मेरा कोड है अंकुर जीरो सेवन थ्री। इस अंकुर जीरो सेवन थ्री कोड के साथ आपको फी में भी टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और साथ ही साथ आपको मेरी गाइडेंस के अंदर एनरोल करने का मौका मिलेगा, जिससे कि नेक्स्ट ईयर आप भी अपने आप को IndianOil में पाओगे या डिजायर्ड पी एस यूज में पाओगे, आई आई टीज में पाओगे और अपने ड्रीम को पूरा करोगे। So with that being said, all the best guys. I hope that you will rock this year in the IndianOil interview. Let's crack it.